Hello, welcome to ABHIPEDIA. My name is Mirza Saddam Hussain और आज हमारे साथ हैं रोशन कुमार, जिन्होंने RBI Grade B 2022 के एग्जाम में अपना रैंक सिक्योर किया है। तो आज हम लोग इनसे जानेंगे कि क्या स्ट्रैटेजी थी इनकी और अ, किस टाइप से मतलब इन्होंने प्लानिंग किया और अपने अ, जो करियर है उनको एक अ, सही मुकाम पर जाके लेकर गए। ठीक है, तो सबसे पहले मैं कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा रोशन का। और hello Roshan,
So much, sir. Thank you so much, sir.
सबसे पहले तो congratulations and welcome to ABHIPEDia YouTube channel.
Yes, sir. Thank you for this opportunity.
जी, आ, आपकी थोड़ी आवाज़ नहीं आ रही थोड़ी।
Is it fine now, sir?
जी बिल्कुल। तो आ, रोशन, आप अपने बारे में कुछ बताइए कि कहाँ से आप बिलोंग करते हो, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है आपकी?
Uh, my full name is Roshan Kumar Ghiria and I am from Patna, Bihar. I have completed my formal education from Patna itself and then I moved to Bengaluru to pursue my higher education in Information Science and Engineering from MS Ramaiah Institute of Technology.
Ji.
From there, I graduated in 2018 and since then I was preparing for UPSC Civil Services examination.
Okay. तो जैसे कि आपने बताया यूपीएससी के अलावा भी और कोई एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे थे आप?
Yes sir, uh, साथ में मैंने आरबीआई के एग्जाम्स दिए हैं 2019 में, 21 में, और ये मेरा तीसरा अटेम्प्ट था आरबीआई का।
जी।
इसके अलावा मैं ABHIPEDIA से लास्ट ईयर जुड़ा था जब मैं यूपीएससी ईपीएफओ की प्रिपरेशन कर रहा था। तो उसमें यूट्यूब में आपके चैनल्स थे जहाँ पे कॉमर्स एंड अकाउंटिंग वगैरह में बहुत हेल्प मिला था मुझे, तब से मैं ABHIPEDIA को जान रहा हूँ।
अच्छा अच्छा। हम्म, जी जी, चलिए, थैंक यू। और अ, जैसे कि आपने बताया कि आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे थे, ईपीएफओ की भी प्रिपरेशन कर रहे थे, तो उनसे आपको RBI Grade B में सफलता पाने में कितना हेल्प मिला?
तो डेफिनेटली यूपीएससी एक अम्ब्रेला एग्जामिनेशन है जहाँ पे आप हर सब्जेक्ट्स को पढ़ते हो, कहीं थोड़ा डीप में पढ़ते हैं, कहीं ऊपर ऊपर से पढ़ते हैं।
जी।
तो यूपीएससी का जब मैंने प्रिपरेशन किया तो ये मेरे लिए एक फाउंडेशन का काम किया, जहाँ पे और कोई भी नए सब्जेक्ट जब मैं पढ़ता था तो मुझे ऐसा लगता था कि पहले उसका कुछ ना कुछ आइडिया है मेरे पास।
जी। जी।
तो कहीं ना कहीं ना वो एक मोटिवेटिंग फैक्टर था मेरे लिए जो मुझे इंस्पायर करता था उस एग्जामिनेशन को परसू करने के लिए। और उसी के कारण मैंने बहुत सारे एग्जामिनेशन ट्राई किए थे, including RBI Grade B, UPSC, EPFO.
Ji.
Recently I gave UPSC CAPF where I have qualified for written also.
Okay.
So all these examination I gave only because of my foundation, which was, uh, prepared because of my UPSC, uh, preparation.
जी। और अगर हम लोग बात करें कि कोई सब्जेक्ट की, तो जैसे आरबीआई में आपका Phase-1 तो अलग ही मोड है उनका, यूपीएससी से बिल्कुल डिफरेंट है वो।
Yes sir.
ठीक है, जनरल अवेयरनेस में थोड़ा सा कर सकते हैं, लेकिन अ, अगर फेज टू की अगर हम लोग बात करें तो वहाँ पे कितना हेल्प मिला आपको यूपीएससी से?
Actually, uh, UPSC का बहुत सारा सिलेबस ओवरलैप कर रहा था मेरे फेज टू के एग्जामिनेशन से।
जी।
अगर मैं फाइनेंस एंड मैनेजमेंट की बात करूं तो फाइनेंस के जो कोर टॉपिक्स हैं वो कहीं ना कहीं मेरे पास बैकग्राउंड में थे ऑलरेडी जब मैंने यूपीएससी की प्रिपरेशन किया।
हम्म,
फिर economics and social issue, both economics as well as the social issue are two separate uh, syllabus in the UPSC, uh, syllabus we can find in GS1 as well as in GS3. And, uh, management was something new for me. And for English, I can say that, uh, while reading newspaper on a continuous basis for last 4 years, तो इंग्लिश का एक बहुत स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन बन चुका था, तो इंग्लिश के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी थी। तो यूपीएससी का बहुत बड़ा, अ, रोल था मेरे फेज 2 में आरबीआई के।
जी। जी। अगर हम लोग जानेंगे जैसे कि अ, मैं आपसे अ, ये भी जानूँगा कि किस टाइप से आपने फेज वन की प्रिपरेशन करी, फिर फेज टू की कैसे करी, फिर इंटरव्यू का कैसा प्रिपरेशन किया आपने, ठीक है। तो हम लोग सारी बातें करेंगे। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं अभी से कि फेज वन की जो प्रिपरेशन थी आपके, जिसमें आपके चार सब्जेक्ट हैं, जैसे कि क्वांट हो गया, रीजनिंग होगी, उसके बाद आपका जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश, तो इनकी किस टाइप से आपने प्रिपरेशन की थी?
Yes sir. Yes sir. सबसे पहले इंग्लिश से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि इंग्लिश एक ऐसा सब्जेक्ट था जिस पे बहुत कम टाइम दिया था मैंने।
जी।
एज आई सेड कि क्योंकि डेली न्यूज़पेपर पढ़ने की आदत थी तो इंग्लिश पे बहुत ज़्यादा फोकस गया नहीं।
जी।
कहीं ना कहीं वो कैप्स, सेंटेंस बिल्डिंग जो बेसिक्स होते हैं वो उस न्यूज़पेपर से डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कवर हो गया, तो मैंने इंग्लिश के लिए कोई स्पेसिफिक प्रिपरेशन नहीं की। अगर मैं जनरल अवेयरनेस की बात करूँ तो डेफिनेटली यूपीएससी में जनरल अवेयरनेस का एक इंपॉर्टेंट रोल होता है, but the kind of questions in UPSC they ask is very different from what we expect in RBI, because in RBI we have more of a factual questions, while in UPSC there are more analytical questions. So, uh, RBI की प्रिपरेशन के लिए मैंने मंथली मैगजीन्स को सब्सक्राइब किया था, मैंने उसको 3-4 बार रिवाइज किया एग्जाम से पहले, और एग्जाम से लगभग 6 से 8 महीने तक के पहले का मैंने वो मंथली मैगजीन्स को अच्छे से पढ़ा था। क्वांट और रीजनिंग की बात करूँ तो इससे कोई रिलेशन नहीं था मेरा यूपीएससी में, और जो टाइप ऑफ क्वेश्चंस पूछते हैं आरबीआई में वो बहुत हाई लेवल्स के होते हैं, तो इसके लिए एक स्पेसिफिक प्रिपरेशन चाहिए थी और टाइम भी चाहिए था। तो मैंने उसके लिए एक सब्सक्राइब किया था जहाँ पे मैंने डेली बेसिस पे क्वेश्चंस प्रैक्टिस किया। यूट्यूब पे मैंने रैंडम वीडियोस, अ, चूज किया जहाँ पे वो लोग प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चंस होते हैं उनको सॉल्व कराते हैं, उससे एक आइडिया भी मिलता है कि किस टाइप के क्वेश्चंस आ रहे हैं आरबीआई में।
जी।
तो मेंटली भी प्रिपेयर्ड हो रहे थे और कहीं ना कहीं डेली प्रैक्टिस से वो भी एक हेल्पफुल था। और ये मेरा वीक पॉइंट था तो इसको मैंने सबसे ज्यादा टाइम दिया था, then GA and then English. So this was my overall strategy for phase 1।
जी। और अगर हम लोग बात करें कि आप, अच्छा एक बात बताइए, जैसे कट ऑफ हमारा कम जाता है तो आपने क्या टारगेट सेट किया था कि मुझे इतने मार्क्स लेकर जाने हैं आपके फेज वन में?
Yes sir, actually, uh, last time भी मैंने दिया था आरबीआई का एग्जाम, तो उस वक्त फेज 1 मेरा निकल गया था बट फेज 2 नहीं निकला था।
जी।
और लास्ट टाइम भी one of the lowest cut off था आरबीआई में, अराउंड 66 आई गेस।
जी।
तो इस साल भी कहीं ना कहीं लोग ये प्रेडिक्ट कर रहे थे कि क्वेश्चंस उसी नेचर के आएँगे। तो जब मैं एग्जामिनेशन हॉल में गया तो एक माइंड में नहीं था कि कोई नंबर लेकर के आना है, बस इतना है कि क्वेश्चंस को देखने, अगर क्वेश्चंस डिफिकल्ट हैं तो डेफिनेटली कट ऑफ नीचे ही जाएँगे, अगर क्वेश्चंस इजी हैं तो कट ऑफ ऊपर जाएँगे।
जी। जी।
तो डिपेंडिंग अपॉन द इन्वायरमेंट कि क्वेश्चंस किस टाइप के आ रहे हैं, तो I have to take a call at that particular instance only. तो जब मैंने क्वेश्चंस देखा तो ऑब्वियसली वो डिफिकल्ट थे, बहुत मुश्किल से अराउंड मैंने 100 क्वेश्चंस, अ, अटेम्प्ट किए थे if I am not wrong, और फाइनली कट ऑफ से 2 या 3 नंबर ही ज्यादा आया था मेरा, लकीली।
जी। चलिए, मैम तो आपका सिलेक्शन होना जरूरी था।
Yes sir, <laughs> it was destined to be.
जी। जी। और अगर हम लोग बात करें कि आपके फेज टू में, फेज टू की बात करें, अगर फेज टू में किस टाइप से प्रिपरेशन की तो उसके बारे में आप कुछ बताइए।
यस, uh, फिर से इंग्लिश से ही स्टार्ट करते हैं। तो इसमें
इंग्लिश से स्टार्ट कीजिए, क्योंकि हमारे मतलब बिहारियों और झारखंडियों का सबसे प्रॉब्लम रहा है कि इंग्लिश में हम लोग हमेशा पीछे रहते हैं।
एग्जैक्टली, हाँ, उनका मैथ्स बहुत स्ट्रांग होता है,
तो बहुत अच्छी बात है आप <laughs> जी बिल्कुल।
बट मेरा मैथ्स वीक था। तो इंग्लिश में वंस अगेन जो न्यूज़पेपर था वो मेरा बिल्डिंग ब्लॉक था, फाउंडेशन था, जहाँ पे मैंने कहीं ना कहीं वो हेल्प किया मुझे। लेकिन क्योंकि इसका पैटर्न अलग होता है फेज टू में, जहाँ पे हमें टाइप करने होते हैं, कॉम्प्रिहेंशंस आते हैं, प्रेसी राइटिंग आती है और एक एस्से आते हैं।
जी
तो यूपीएससी में भी एक एस्से का सिलेबस होता है जहाँ पे हमें एस्से लिखना होता है। तो एस्से के जो स्ट्रक्चर्स होती है वो कहीं ना कहीं मैंने वहीं यूपीएससी से उठाए थे। एस्से को मैंने चार पांच डिवाइड कर दिया था, उस टॉपिक को चार पांच डायमेंशंस में, जैसे social dimension, economic dimension, political, administrative, technological, environmental. तो डिपेंडिंग अपॉन द क्वेश्चन कि किस टाइप के एस्से हैं, उसको मैंने इस डायमेंशंस में डिवाइड कर दिया और उसी तरह से चार पांच पैराग्राफ लिख दिया। और क्योंकि एक पर्टिकुलर डायमेंशन में जब हम उसको डिवाइड करते हैं तो हमारे लिए पॉइंट्स को रिकवर करना बहुत आसान हो जाता है। अब सोशल डायमेंशन में हम बहुत कुछ लिख सकते हैं, पॉवर्टी लिख सकते हैं, जो हमारा सेक्स रेशियो है उसके बारे में लिख सकते हैं, एडुकेशन के बारे में लिख सकते हैं, हेल्थ इश्यूज के बारे में लिख सकते हैं।
बिल्कुल।
तो बहुत सारे पॉइंट्स दिमाग में आते हैं। तो ये कंटिन्यूअस प्रैक्टिस से जब हम इस पॉइंट्स को जोड़ते हैं तो एक प्रॉपर एस्से का लेयर तैयार होता है। तो ये बहुत पहले से मैं कर रहा था, तो मुझे बहुत हेल्प मिला था इस एग्जाम में भी। ये मेरा एस्से का स्ट्रेटजी था, डायमेंशंस में डिवाइड करना और उसको पॉइंट वाइज या लिखना।
जी
इस बार मैंने ये भी एक नया चीज ट्राई किया था एस्से में कि पहले मैं पैराग्राफ्स में लिखता था एस्से में, लास्ट ईयर मैंने पैराग्राफ में लिखा था, but this time I use to write in points in essay. I don't know वो कितना काम किया, वो मार्क्स आएंगे तो ही पता चलेगा, बट ये मैंने कुछ नया किया था। देन वी हैव कॉम्प्रीहेंशन। तो कॉम्प्रीहेंशन में जो जेन्युइन जेन्युइन स्ट्रैटेजी सबकी होती है, लोग पहले क्वेश्चंस देखते हैं, उसके बाद uh, उसमें क्वेश्चंस के आंसर्स पैसेज में ढूंढते हैं। तो मैंने भी यही किया, पहले क्वेश्चंस देखा, फिर पैसेज पढ़ा, तो वो कहीं ना कहीं कोरिलेशन आ गया। फिर जो क्वेश्चंस थे उसके आंसर का जो पैराग्राफ होता है वो कहीं ना कहीं डिफाइंड होता है कि इस पर्टिकुलर पैराग्राफ में ही उसके आंसर्स मिलेंगे। तो मैंने वो पैराग्राफ अच्छे से समझा और उसे अपने वर्ड्स में लिखा कॉपी में, उसके बाद उसको टाइप किया लैपटॉप पीसी पे वहां पे।
जी
तो यही मैंने स्ट्रेटजी फॉलो किया कॉम्प्रिहेंशन के लिए, क्वेश्चंस को देखा, पैराग्राफ पढ़ा और उसको अपने वर्ड्स में टाइप किया।
जी
अब प्रेसी की बात करें तो प्रेसी में पहले तो जो भी पैराग्राफ दिए होते हैं उसको मैंने एक बार पढ़ लिया अच्छे से, उसके जो इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स होते हैं उसको नोट डाउन किया और उस कीवर्ड्स को जोड़ करके एक खुद के वर्ड्स में एक प्रेसी स्टार्ट किया। और इंग्लिश में कॉम्प्रिहेंशन और प्रेसी में एक इंपॉर्टेंट चीज ये होती है कि जो कीवर्ड्स होते हैं वो हमेशा आंसर्स में होने चाहिए। ओवरऑल स्ट्रक्चर आपका अपना होना चाहिए, आपका वर्ड्स अपना होना चाहिए, बट जो कीवर्ड्स हैं वो डेफिनेटली होने चाहिए क्योंकि आपको एक्स्ट्रा पॉइंट्स उसी के मिलेंगे।
जी
क्योंकि इंग्लिश एक ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ पे मोस्ट ऑफ द कैंडिडेट्स को लगभग सेम मार्क्स मिलते हैं, यहाँ पे डिफरेंस क्रिएट नहीं होता है। डिफरेंस क्रिएट होता है ईएसआई में और फाइनेंस एंड मैनेजमेंट में। तो इंग्लिश में ये एक बेसिक स्ट्रेटजी थी जो सब लोग फॉलो कर सकते हैं और मैंने भी यही किया था। इसके बाद फाइनेंस एंड मैनेजमेंट में आते हैं। मैनेजमेंट एक स्टैटिक सब्जेक्ट था, तो इसके मॉड्यूल्स थे मेरे पास, जो मॉड्यूल्स लगभग पाँच छः बुक्स बुकलेट्स थे छोटे छोटे, उसको मैंने पढ़ा था और इस पर भी मैंने काफ़ी कम टाइम दिया था क्योंकि ये एक स्टैटिक सब्जेक्ट है और क्वेश्चंस ऑलमोस्ट नोन होते हैं किस किस एरिया से आएंगे। उसी को मल्टीपल रिवाइज किया। लगभग मैंने चार से पाँच दिन पढ़ा था सिर्फ मैनेजमेंट को एग्जाम से पहले। इसके लिए बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा सर्च नहीं किया था नेट पे। फाइनेंस को बात की बात करें तो फाइनेंस एक ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ पे स्टैटिक पोर्शन भी होते हैं और डायनेमिक पोर्शंस भी होते हैं। तो स्टैटिक पोर्शन के लिए आप किसी भी मॉड्यूल को यूज कर सकते हो, उसमें लगभग सारे सिलेबस कंप्लीट होते हैं। और जो डायनेमिक पोर्शन होते हैं वो आप न्यूज़पेपर से कवर कर सकते हैं, पीआईबी से कवर कर सकते हैं या किसी भी मंथली मैगजीन से कवर कर सकते हैं। तो मैंने भी यही किया था, स्टैटिक सब्जेक्ट मैंने मॉड्यूल से कवर किया और जो डायनेमिक था उसको न्यूज़पेपर से कवर किया। और जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस थे उसको मैंने देखा, तो इससे एक आइडिया मिल गया कि किस टाइप के क्वेश्चंस वो पूछते हैं। तो जब वो क्वेश्चंस के आइडिया मिल गए तो जो मेरी लर्निंग थी वो भी उसी डायरेक्शन में जाने लगी और मैं उसी हिसाब से टॉपिक्स को पढ़ने लगा। सिलेबस को मैंने हमेशा अपने पास रखा था। सिलेबस से जब भी मुझे डाउट होता था ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है या नहीं, तो मैं सिलेबस को गो थ्रू कर लेता था और अगर कहीं ना कहीं वो सिलेबस से रिलेट होता था तो मैं इस टॉपिक को टॉपिक का नोट्स बना लेता था। अगर ईएसआई की बात करें तो ये I think most dynamic part है फेज टू का, क्योंकि यहाँ पे स्टैटिक पोर्शन बहुत कम है अगर हम फैक्ट्स और कुछ डेटा को हटा दे तो। तो ईएसआई के लिए न्यूज़पेपर एक सुप्रीम सोर्स है जिसे हम फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा वंस अगेन मंथली मैगजीन्स आते हैं, मैंने यूट्यूब वीडियोस भी देखे थे बहुत सारे, उसमें जो भी आरबीआई के लेटेस्ट नोटिफिकेशंस होते हैं फाइनेंस से रिलेटेड या ईएसआई से रिलेटेड, जो भी गवर्नमेंट करती है स्कीम्स होते हैं, जो भी इंपॉर्टेंट डेटा और फैक्ट्स होते हैं, उन सबको मैंने एक जगह नोट डाउन कर लिया और छोटे छोटे नोट्स बना लिए ताकि जो एग्जाम से एक हफ्ते या दो हफ्ते पहले मुझे टाइम मिल जाए, मैं उन नोट्स को बार बार मल्टीपल रिवाइज कर सकूं। क्योंकि अल्टीमेटली आप एग्जाम में वही लिखते हो जो आपके बैक ऑफ द माइंड होता है। आप कितना भी नया पढ़ लो वो आप रिप्रोड्यूस नहीं कर पाओगे।
बिल्कुल।
जो आप पढ़ के रखते हो उससे आपको कॉन्फिडेंस भी मिलता है, आप कम टाइम में ज्यादा से ज्यादा वर्ड्स भी लिख सकते हो और आपको कहीं ना कहीं सेटिस्फेक्शन भी मिलता है कि आपने आंसर के साथ प्रॉपरली जस्टिस किया है।
जी बिल्कुल।
तो ये मेरी स्ट्रैटेजी थी तीनों सब्जेक्ट्स के लिए। नोट्स बनाना मेरा एक क्रूशियल पार्ट था पूरे प्रिपरेशन में, क्योंकि वो रिवीजन में बहुत हेल्प करते थे और रिवीजन आपको आंसर्स राइटिंग में हेल्प करते हैं, वो आपको एक्स्ट्रा पॉइंट्स देते हैं।
जी, और अगर हम लोग बात करें कि रिवीजन मतलब सॉरी इंटरव्यू की प्रिपरेशन की, तो इंटरव्यू प्रिपरेशन आपने किस टाइप से किया था?
तो इंटरव्यू आई थिंक मेरे लिए आरबीआई का इंटरव्यू फेज सबसे डिफिकल्ट फेज था और फियरफुल फेज था, क्योंकि ये मेरा पहला इंटरव्यू था आरबीआई का और लगभग चार साल के गैप के बाद मैं कोई इंटरव्यू देने वाला था।
जी।
और ऐसा मैंने सुना भी था बहुत दोस्तों से और जो भी प्रिपेयर कर रहे थे कि इंटरव्यू में जो मार्क्स होते हैं आरबीआई के वो बहुत ज़्यादा वैरी करते हैं। Even student get single digit marks like two और three and highest marks of seventy three, seventy four. So आप फेज टू में कितने भी मार्क्स ले आओ, कहीं ना कहीं ये एक पॉइंट पे डिपेंड करता है कि आपके इंटरव्यू में कितने मार्क्स आए। अगर इंटरव्यू में आपको सिंगल डिजिट मार्क्स मिलते हैं तो almost it is not possible to get selected, get your name in the final list. तो इसीलिए एक फियर था इंटरव्यू का मन में। लेकिन फेज टू का रिजल्ट आ चुका था जो कि अनएक्सपेक्टेड था, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि मैं क्लियर करूंगा उसको, बट फॉर्चुनेटली वो हो गया। मेरे पास लगभग डेढ़ महीने का टाइम था, थर्टीएथ ऑफ अगस्त को मेरा इंटरव्यू था। तो uh, मैंने इंटरव्यू के हिसाब से न्यूज़पेपर पढ़ना स्टार्ट किया, क्योंकि इंटरव्यू फैक्चुअल्स होते हैं मोस्टली, और अगर आपको कुछ पूछा जा रहा है तो वो एक्सपेक्ट करते हैं कि आप एक स्टैंडर्ड डेफिनेशन दो, टेक्निकल टर्म्स बोलो, कीवर्ड्स यूज करो। तो मैंने लगभग पंद्रह से बीस पेजेस के नोट्स बनाए थे सिर्फ इंटरव्यू के लिए, और बहुत सारे मॉक्स दिए थे, लगभग चार से पांच मॉक दिया था।
जी।
ABHIPEDIA का भी एक मॉक था उसमें शामिल, और ABHIPEDIA का एक यूनिक रोल था इस इंटरव्यू प्रिपरेशन में, क्योंकि इन्होंने एक पर्सनलाइज क्वेश्चन बैंक करके दिया था मुझे, डिपेंडिंग अपॉन माय बायोडेटा कि मैंने क्या बायोडेटा में फिल किया है, उसके बेसिस पे वो लोग मुझे क्वेश्चन बैंक आपने मुझे प्रोवाइड किया कि क्या-क्या प्रोबेबल क्वेश्चंस हो सकते हैं जो आपसे पूछा जा सकता है इंटरव्यू में, depending upon your biodata information. तो मैंने इंटरव्यू का जो क्वेश्चंस थे जो आपने प्रोवाइड किए थे उसे भी मैंने गो थ्रू किया था, उसके लिए भी आंसर्स प्रिपेयर किए थे।
जी।
You will be shocked to know that when I interview room, the that personal question bank.
Actually आपकी आवाज़ आपकी एक्चुअली आपकी आवाज़ क्लियर नहीं आ रही है, थोड़ी कट रही है आवाज़, बफर हो रही है।
The uh, first question was,
हाँ जी, हाँ बोलिए।
is this good, sir?
जी जी।
Yeah. So I was saying ki, uh, you will be shocked to know that when I entered into the interview room, chairman sir asked me three questions, and all the three questions were there in your personalized question bank.
जी।
The first question was, what makes you different from others?
Ji.
Like, what is your strength and why we should select you?
Ji.
Second question was the recent challenges faced by the RBI, two challenges. And third was uh, questions on inflation. And all these three are there in your uh, personalized question bank. Uh, and uh, I did prepare it for before going to, into the interview. So that was a really good help from your side. And uh, because of the multiple mocks which I gave, it was very much helpful for me to get the confidence to improve upon my weaknesses and uh, excel in the interview.
जी। आ, कुछ ऐसा इंसिडेंट जो आपने जब आपने रियल इंटरव्यू जब आपका हुआ था उस टाइम कुछ ऐसा इंसिडेंट जो आप शेयर करना चाहो।
Uh, मेरा इंटरव्यू बहुत फैक्चुअल था, टेक्निकल था। मेरे से कोई भी एचआर के क्वेश्चन नहीं पूछे गए एक्सेप्ट द फर्स्ट क्वेश्चन कि आप में अलग क्या है, आपको क्यों सेलेक्ट किया जाए।
हम्म। हम्म।
उसके अलावा सारे क्वेश्चंस मेरे फैक्चुअल थे, इकोनॉमिक और फाइनेंस पे बेस्ड थे।
जी।
उन्होंने मुझसे डेफिनेशंस पूछे थे, यूएस के इन्फ्लेशन के नंबर्स पूछे थे, uh, कोई एनालिटिकल क्वेश्चन नहीं था। Even after the interview I was shocked कि मेरे से बहुत सारे क्वेश्चन जो शायद कोई भी पूछता उन्होंने नहीं पूछा। जैसे मेरे गैप ईयर्स के बारे में, चार साल का गैप ईयर था, मैंने क्या किया उन्होंने नहीं पूछा। uh, मैं एसएसबी रिकमेंडेड था इंडियन नेवी के लिए, मैंने उसे क्यों नहीं ज्वाइन किया नहीं पूछा उन्होंने।
Uh, मेरा इंटरेस्ट है एस्ट्रोनॉमी में, शायद बहुत कम लोग होते हैं जिनका ऐसा इंटरेस्ट होता है, बट उन्होंने इस पर भी कोई क्वेश्चन नहीं पूछा। तो इंटरव्यू के बाद मैं परेशान था कि ये सब क्वेश्चंस उन्होंने मुझसे क्यों नहीं पूछा। तो after the interview almost for 1 week और 10 days I was very much frustrated thinking that they have not selected me. So in the interview, uh, nothing exceptional happened because it was very formal, very technical.
जी।
But I was more desperate after the interview.
और <laughs> सही बात। और अ, जैसे कि अ, बहुत सारे बच्चे होते हैं जो प्रिपरेशन करना चाहते हैं या फिर अ, करना वो- मतलब लोगों के मन पे होता है ना कि अ, चलो नोटिफिकेशन आएगी फिर हम लोग प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे। तो एक जनरल अगर आ- आप आरबीआई की प्रिपरेशन करते हो या फिर आरबीआई को टारगेट कर रहे हो, जैसे कि 2023 का आरबीआई का RBI Grade B का नोटिफिकेशन आने वाला है या फिर आएगा, अगर आप उसको टारगेट कर रहे हो तो आपको कितने दिन पहले से आपको प्रिपरेशन स्टार्ट कर देनी चाहिए?
अगर मैं अपने एक्सपीरियंस से बताऊँ तो मुझे लगता है 6 मंथ पहले काफ़ी है, क्योंकि मेरा एक फाउंडेशन था ऑलरेडी, तो मेरे लिए 6 मंथ्स, और एक्चुअली मुझे 6 मंथ से कम मिले थे, क्योंकि अ, मुझे याद है जनवरी 2022 में मेरे यूपीएससी मेंस के एग्जाम खत्म हुए थे और फेब से मैंने आरबीआई का प्रिपरेशन स्टार्ट कर दिया था, क्योंकि इस साल मुझे जॉब चाहिए था किसी भी तरीके से।
जी। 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 जी।
तो मैंने उसी वक्त माइंड मेकअप कर लिया कि इस बार आरबीआई पूरी अच्छी तैयारी करके देने हैं, और फेब से मैंने स्टार्ट कर दिया। नोटिफिकेशन अराउंड मार्च में आया था, तो मेरे 2 महीने पहले मैंने स्टार्ट किया था। लेकिन मैंने बहुत स्ट्रक्चर्ड वे में प्लान किया था कि मुझे क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। जो भी पढ़ना है उसको इस तरीके से पढ़ना है कि मैं उसको भूलूँ ना, और एग्जाम में अगर क्वेश्चन आए तो मैं उसे गलत ना करके आऊँ।
जी।
तो आई थिंक 6 महीने अगर आप पहले कर रहे हो, it is more than enough. Depending upon the situation कि आपकी बैकग्राउंड क्या है, वो टाइम वेरी कर सकता है। किसी को 8 या 10 मंथ भी लग सकते हैं, किसी को 4 या 6 मंथ्स भी लग सकते हैं, but on an average 6 month is I think more than sufficient.
जी। जी। और आगे जैसे कि बहुत सारे एस्पिरेंट्स अभी कर रहे हैं, तो अगर उनको कुछ मैसेज देना चाहो आप तो आने वाले एस्पिरेंट्स को।
यस एक्चुअली एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है रिवीजन। वो हमेशा आपको करना है और रिवीजन के लिए आपको अपने खुद के नोट्स बनाने हैं। दूसरा, आप सिलेबस हमेशा अपने पास रखो। सिलेबस को आप इतनी बार देख लो कि सिलेबस के एक एक वर्ड्स आपको याद हो जाए। जब भी आप कोई टॉपिक पर हो तो वो टॉपिक देख के ही आपको <coughs> सॉरी, वो टॉपिक देख के ही आपको समझ में आ जाए कि ये टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है या नहीं है। दूसरा, जब आप उस टॉपिक को पढ़ते हो उसके बाद उसको रिवाइज करो, जो आपने पढ़ा है उसको कंसोलिडेट करो, उसके बाद आप कुछ नया पढ़ो, ताकि जो आपने पहले पढ़ चुका है वो आपके दिमाग में कहीं ना कहीं एक अच्छे तरीके से जमा हो जाए और आप उसको जब भी चाहो आप रिप्रोड्यूस कर सको। उसके बाद नए टॉपिक्स पढ़ो, उसके बाद फिर से इसी साइकिल को रिपीट करो, यानी आप पहले पढ़ो, कंसोलिडेट करो, एक्सपैंड करो, फिर रिपीट करो। ये एक साइकिल है जो आपको फॉलो करना है। Plus answer writing, answer writing phase 2 के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जब मैंने लास्ट टाइम फेज 2 का एग्जामिनेशन दिया था तो मैंने 2 प्रॉब्लम्स फेस की थी फेज 2 में। पहला कि जनरली मेरा आंसर राइटिंग पेन से मैंने किया था, तो और वहाँ पे आपको कीबोर्ड से टाइप करना होता है।
जी।
ये एक डिफरेंस था जो वहाँ कहीं ना कहीं मेरे लिए सेटबैक क्रिएट किया, क्योंकि मुझे टाइम कांस्टेंट फील हुआ वहाँ पे। ऑल्दो मैंने कंप्लीट किए थे बट मुझे प्रेशर फील हुआ था वहाँ पे। और दूसरा प्रॉब्लम ये आया था कि जब आप वहाँ पे टाइप करते हो तो आपके साथ बहुत सारे बच्चे और भी टाइप करते हो, जिससे बहुत ज़्यादा साउंड आता है और आपका जो कॉन्सेंट्रेशन है वो कहीं ना कहीं ब्रेक हो जाता है। तो वो साउंड का इशू हुआ था। तो इस बार मैंने क्या किया था, एक कीबोर्ड मैं अलग से लेकर के आया था मार्केट से, मैंने परचेज किया, उसको यूज किया मैंने अपने आंसर राइटिंग टाइपिंग के लिए। और वो डिस्टर्बेंस क्रिएट करने के लिए मैं हमेशा एक म्यूजिक ऑन कर देता था, म्यूजिक के साथ मैं आंसर राइटिंग करता था। तो वो डिस्टर्बेंस भी मेरा हैंडल हो गया और मेरा आंसर राइटिंग का भी प्रैक्टिस हो गया। तो आंसर राइटिंग सबको करना चाहिए, और क्योंकि इससे जो आपने पढ़ा है वो आप अच्छे से स्ट्रक्चर करना सीख पाएंगे, कम से कम टाइम में आप उस अपने आंसर्स को कंप्लीट करना सीख पाएंगे। और अगर कभी कोई ऐसा सिचुएशन आ गया जो आपने एक्सपेक्ट नहीं किया था, जैसे इस बार इंग्लिश में जनरली 400 वर्ड्स के ऐसे आते हैं, बट इस बार 600 वर्ड्स का आया था, जो बहुत लोगों के लिए अचानक से एक शॉकर था। बट अगर आप पहले से प्रिपेयर करके जाओगे तो आपको ये उतना डिफिकल्ट नहीं लगेगा, क्योंकि इंग्लिश में आपको सफिशिएंट टाइम मिलता है, आपको बस स्ट्रक्चर करने में आपका बहुत सारा समय वेस्ट हो जाता है। और उसके लिए अगर आप प्रैक्टिस करोगे रेगुलर बेसिस पे, वो टाइम आप मिनिमाइज कर पाओगे और आप अच्छे से अच्छा आंसर लिख पाओगे। जो फैक्ट्स होते हैं, जो कीवर्ड्स होते हैं, आप उसको यूज करो, और जो एक्स्ट्रा पॉइंट्स होते हैं आप उसको ले पाओगे और अच्छे मार्क्स से सक्सीड कर पाओगे इस पूरे फेज को।
थैंक यू रोशन, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा एंड कॉन्ग्रेचुलेशंस वंस अगेन। और आपने जो इनपुट दिया है, इनपुट दिया है हमारे जो स्टूडेंट को, मतलब वो ग्रैब करेंगे और सक्सेस उनको भी मिलेगी, ये ऐसा आशा करते हैं।
Thank you so much sir. Definitely sir.
ठीक है, तो थैंक यू आप हमारे टाइम देने के लिए।
Thank you sir. Thank you so much sir for this opportunity.